Hello everyone, welcome to study with Gyan Prakash. तो दोस्तों, बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा 2.0 के लिए ये कक्षा 6 से 8 तक के Social Science की आंसर की है। और याद रखिए कि ये आफिसियल आंसर की है, यानी कि जो आफिसियल आंसर की जारी हुई है उसी के मुताबिक यहाँ पर उत्तर मैं आपको बता रहा हूँ। इसका जो पार्ट वन है ये पहले ही अपलोड हो चुका है। पार्ट वन में हमने पूरी भाषा यानी कि जो हिंदी और अंग्रेजी पूछी गई थी, तो भाषा के 30 प्रश्न, जीएस के 40 प्रश्न और हिस्ट्री का जो पार्ट है उसके 40 प्रश्न, ये तीनों हम डिस्कस कर चुके हैं पार्ट वन में। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जाकर आप चेक कर लीजिए। और ये जो भाग है पार्ट टू, इसमें हम पूरी ज्योग्राफी के जो 40 प्रश्न हैं, इकोनॉमी के 40 प्रश्न और पॉलिटी के 40 प्रश्नों के आंसर की को डिस्कस करेंगे। ध्यान दीजिए कि सभी उत्तर जो हैं ये आफिसियल आंसर की के मुताबिक हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इसके बाद यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है वो देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे पूर्वी देशांतर और सबसे दक्षिणी अक्षांश है? तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी रहेगा। मैं यहाँ पर थोड़ा सा जूम कर दूं ताकि आप लोगों को बिल्कुल देखने में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर बनेगा ये ऑप्शन बी बी बनेगा, 97 डिग्री एंड 25 मिनट ईस्ट एंड 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ, ठीक है, ये इसका आंसर है। इसके बाद जो आपका अगला क्वेश्चन है उसको देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? कौन सा कथन है निम्नलिखित में जो कि सही है? तो इसके बाद इसका जो आंसर है वो क्या होगा? भूमि का, भारत का भूमि क्षेत्रफल 3.28 मिलियन वर्ग किलोमीटर है। भारत की स्थलीय सीमा 15,200 किलोमीटर है। भारत की मानक मध्याह्न रेखा 82 डिग्री और 45 डिग्री ईस्ट है। अब यहाँ पर डी है कि उपयुक्त में एक से अधिक, या ई है उपयुक्त में कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा? डी, ठीक है। यहाँ पर एक से अधिक यानी कि विकल्प ए, बी और सी तीनों ही सही हैं, तो उत्तर बनेगा आपका ऑप्शन डी। भारत की लंबाई और चौड़ाई की दृष्टि से निम्नलिखित में कौन सा सही है? तो इसका आंसर क्या बनेगा फ्रेंड्स? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी, ठीक है, दो हज़ार नौ सौ, दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर और तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। तो भारत की लंबाई दो हज़ार नौ सौ तैंतीस और चौड़ाई कितनी है? तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन आपका हो जाएगा मतलब कि जी फोर, उसको भी देखते हैं। तो क्वेश्चन है आपका कि मालाबार तट के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है?
तो फ्रेंड्स इसका जो विकल्प है, भारत के पूर्वी तट के किनारे एक संकीर्ण मैदानी पट्टी है, गोवा के दक्षिण में पश्चिमी तटीय पट्टी है, मालाबार तट का अधिकांश भाग केरल राज्य में स्थित है। यानी कि यहाँ पर जो आपका उत्तर बनेगा वो ऑप्शन डी बनेगा, ठीक है, ये इसका आंसर रहेगा। दक्षिण भारत की नदियों के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो आंसर है क्या बनेगा? नर्मदा नदी सतपुड़ा श्रेणी, नर्मदा नदी सतपुड़ा श्रेणी के दक्षिण में बह रही है, तापी नदी सतपुड़ा श्रेणी के दक्षिण में बह रही है, नर्मदा विंध्य और सतपुड़ा पर्वतमाला के बीच से गुजर रही है। यानी कि आपका जो आंसर है वो क्या बनेगा? ऑप्शन डी बनेगा, ठीक है। तो विकल्प जो जी फाइव है इसका डी सही है। इसके बाद आपका जो अगला क्वेश्चन है, पेपर जो था बाइलिंगुअल था, ये बात ध्यान रखिएगा। आपका जो अगला पेपर है वो क्या है, क्वेश्चन है, सिंधु और सतलज नदी के बीच स्थित हिमालय को क्या कहा जाता है? सिंधु और कश्मीर हिमालय, कश्मीर और हिमाचल हिमालय, पंजाब हिमालय। तो इसका जो उत्तर है वो ऑप्शन डी है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा ब्रह्मपुत्र नदी का सबसे बड़ा निवासित नदी द्वीप है? ठीक है, तो ये माजुली है, ये तो आप जानते ही हैं, काफ़ी अच्छा प्रश्न है, कई बार पूछा गया है। निम्नलिखित में कौन सी भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है? तो दोस्तों ये है चिल्का झील, यानी कि विकल्प सी इसका करेक्ट है। इसके बाद आइए क्वेश्चन नंबर जी नाइन पे। जी का मतलब यहाँ पर ज्योग्राफी से है, ठीक है। तो सुंदरबन के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों यहाँ पर यह विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है, ये भी करेक्ट है। इसका नाम सुंदरी पेड़ के नाम से लिया गया है, करेक्ट है। यह रॉयल बंगाल टाइगर का घर है, यानी कि उत्तर बनेगा आपका ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे भारत का दूसरा सबसे बड़ा जलप्रपात शिव समुद्रम स्थित है? तो दोस्तों ये कावेरी नदी के तट पर है, विकल्प ए करेक्ट है। इसके बाद है कोरिओलिस बल के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कोरिओलिस बल के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों इसका जो पहला विकल्प है, दूसरा है, तीसरा है, तीनों ही सही है, यानी कि आपका जो आंसर बनेगा वो ऑप्शन डी बनेगा, उपयुक्त में एक से अधिक। फिर आ जाइए अपने अगले क्वेश्चन पर। प्रश्न ये पूछा गया कि विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मौसिन राम किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये स्थित है मेघालय में, ये आप जानते हैं, विकल्प बी करेक्ट है। भारत में 70 सेंटीमीटर से कम वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्र में प्राकृतिक वनस्पति का वर्णन किस रूप में किया गया है? तो इसका विकल्प है उष्णकटिबंधीय कांटे और झाड़ियाँ, यानी कि विकल्प बी करेक्ट है।
भारत में चंदन किस प्रकार की प्राकृतिक वनस्पति में पाया जाता है? तो दोस्तों ये उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन होता है, विकल्प ए करेक्ट है। फिर आया आपका जी फिफ्टीन और अगला क्वेश्चन है जी पंद्रहवा कि कौन सी विशेषता भारत में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों से संबंधित है? विशेषता पूछ रहा है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों की। तो यहाँ पर जो विशेषताएं हैं ए, बी और सी सभी इसमें शामिल होती हैं, यानी कि उत्तर आपका बनेगा ऑप्शन डी। कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व यूनेस्को द्वारा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त नहीं है? जी सिक्सटीन। दोस्तों इसका आंसर है नीलगिरी, सुंदरबन, मन्नार के खिलाड़ी, यानी कि उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो उत्तर बनेगा वो ई बनेगा। जी सिक्सटीन का आंसर ई है। इसके बाद अगला क्वेश्चन होगा आपका, चलिए देख लेते हैं। रियो डी जेनेरियो पृथ्वी शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे किसको संबोधित करने के लिए बुलाया गया था? तो दोस्तों रियो डी जेनेरियो पृथ्वी शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे किसको संबोधित करने के लिए बुलाया गया था? तो यहाँ पर पर्यावरण संरक्षण की अत्यावश्यक समस्याएं, वैश्विक स्तर पर सामाजिक आर्थिक विकास और विकसित विश्व का राजनीतिक संकट, तीनों के लिए था, यानी कि विकल्प डी इसका करेक्ट है। इसका उत्तर क्या बनेगा? विकल्प डी बनेगा। कौन सा नवीकरणीय संसाधन नहीं है? नवीकरणीय संसाधन कौन सा नहीं है? तो दोस्तों मिट्टी, हवा और कृषि, तो उपयुक्त में से कोई नहीं, यही इसका आंसर बनेगा। अठारहवां का आंसर है ऑप्शन ई। कौन सा आंदोलन भारत में वनों की कटाई और सामुदायिक वनीकरण की सुरक्षा से संबंधित है? तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन सी, चिपको आंदोलन। फिर आपका आ गया अगला क्वेश्चन। प्रश्न ये पूछा गया था कि बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसे बाढ़ बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? इसे बाढ़ को नियंत्रित करने और अतिरिक्त पानी को पानी की कमी वाले क्षेत्रों में मोड़ने के लिए विकसित किया गया था, ये तो करेक्ट है। लेकिन यह नहर सिंचाई के विकास और जल विद्युत उत्पादन के लिए एकीकृत योजना है और जलाशयों का निर्माण, जल भंडारण और जलीय कृषि के विकास के लिए किया जाता है। तो यहाँ पर तीनों ही सही है। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि उपयुक्त में से कोई नहीं ऐसा है जो कि गलत हो, तो आंसर बनेगा ऑप्शन ई। कौन सा राज्य राज्य भर के सभी घरों में छत पर वर्षा जल संचयन संरचना को अनिवार्य बनाने वाला पहला राज्य बना है? तो फ्रेंड्स ये बहुत ही अच्छा काम किया है कि ये अनिवार्य कर दिया गया है और ऐसा करने वाला जो पहला राज्य बना है वो है तमिलनाडु, यानी कि विकल्प इसका सही है ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन ये पूछा गया था कि आप देख सकते हैं यहाँ पर गुजरात में नर्मदा नदी पर बने सरदार सरोवर बांध के लाभों में निम्नलिखित में कौन सा राज्य समूह शामिल है? जी ट्वेंटी टू। और फ्रेंड्स इसमें शामिल है कौन सा? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात और राजस्थान, यानी कि विकल्प बी इसका उत्तर है। भारत में खेती के आदिम रूप के लिए निम्नलिखित में कौन सा शब्द प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है बेवर, तीनों ही सही हैं, यानी कि आंसर बनेगा ऑप्शन डी। झूम खेती के संदर्भ में कौन सा सही मेल है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर मिल्पा मध्य अमेरिका में होता है, ये सही मेल है, ऑप्शन ए करेक्ट है। सभी उत्तर आपकी आफिसियल आंसर की से हैं, मैं आपको बता देना चाहता हूँ। भारत में आरंभ में अरेबिका कॉफ़ी की खेती निम्नलिखित में से किस स्थान पर की गई थी? तो दोस्तों ये की गई थी बाबा बुदन की पहाड़ी पर, यानी कि विकल्प बी करेक्ट होगा। खनिजों का कौन सा समूह गैर धात्विक श्रेणी से संबंधित है? तो इसका आंसर है अभ्रक, चूना पत्थर और संगमरमर, यानी कि इसका सही उत्तर ऑप्शन बी है। निम्नलिखित में कौन सा राज्य भारत में पायराइट का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो दोस्तों पायराइट का, का जो सबसे बड़ा उत्पादक है ये बिहार है, यानी कि विकल्प बी करेक्ट है। इसके बाद अगला क्वेश्चन ये पूछा गया था कि भारत में भूतापीय ऊर्जा दोहन केंद्र कहाँ स्थित है? भूतापीय ऊर्जा दोहन केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश में पार्वती घाटी, लद्दाख में पुगा घाटी, अरावली पर्वतमाला, यानी कि उत्तर बनेगा ऑप्शन डी। लौह एवं इस्पात उद्योग, देखो जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है ना, इसका डी ऑप्शन सही है अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल आंसर की। लौह एवं इस्पात उद्योग के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ पर आपका जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा? इसे बुनियादी उद्योग कहा जाता है, ये तो गलत है। इसे लाइट उद्योग कहा जाता है, ये भी गलत है। कच्चे मार्ग निकटता वाले क्षेत्रों में स्थित है, ये सही है, लेकिन यहाँ पर ये दो जो हैं मतलब ये सही नहीं है, मतलब उत्तर बनेगा आपका ऑप्शन डी। फिर अगला क्वेश्चन होगा, भारत में निम्नलिखित में से कौन से चरम स्थान पूर्व और पश्चिम गलियारे से जुड़े हुए हैं? पूर्व और पश्चिम गलियारे से जुड़े हुए हैं सिलचर असम और पोरबंदर गुजरात। ये ऑप्शन जो है बी आपका करेक्ट होगा इसमें। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी वन ये पूछा गया था कि मिसमी, बरैल और लुसाई क्या है? मिसमी, बरैल और लुसाई ये पहाड़ियां हैं फ्रेंड्स, तो ऑप्शन ए करेक्ट है। भारत की प्राचीनतम चट्टानों में सम्मिलित नहीं है। भारत की जो प्राचीनतम चट्टानें हैं उसमें धारवाड़, कुडप्पा, विंध्यन कौन सा है जो कि उसमें सम्मिलित नहीं है? तो इसमें उपयुक्त में से कोई नहीं, सभी सम्मिलित हैं। असम हिमालय में हिमरेखा की ऊंचाई क्या है? तो दोस्तों इसका आंसर है चौवालीस सौ मीटर, यानी कि विकल्प बी करेक्ट है। पेन्नार नदी का उद्गम स्थल, तो इसका उद्गम स्थल होता है नंदी पहाड़ी जो कि कर्नाटक में है, ऑप्शन सी करेक्ट है। ठीक है, जी थर्टी फोर का सी सही है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन ये पूछा गया था, बस दो ही दो तीन प्रश्न और बचे हैं, उसको देख लेते हैं हम लोग। जनवरी माह में भारत में बीस डिग्री जनवरी माह में भारत में बीस डिग्री सेंटीग्रेड की समताप रेखा का विस्तार माना जाता है, तो ये कर्क रेखा के समांतर किंतु दक्षिण में माना जाता है, यानी कि विकल्प ए सही है आपका।
पश्चिमी हिमालय में उपोष्णकटिबंधीय वनस्पति के विस्तार की उच्चतम सीमा क्या है? तो दोस्तों ये है ऑप्शन सी, औसत सागर तल से 1524 मीटर, यानी कि विकल्प सी सही है। उष्णकटिबंधीय मानसूनी पतझड़ वनों को वर्षा जल की औसत आवश्यकता होती है। तो फ्रेंड्स इसमें से विकल्प सी करेक्ट है, 100 सेंटीमीटर से 150 सेंटीमीटर। फिर आपका अगला जो क्वेश्चन पूछा गया था ये ये था कि भारत में सर्वाधिक ज्वारीय वन क्षेत्र वाले राज्य कौन से हैं? तो भारत में सर्वाधिक ज्वारीय वन क्षेत्र वाले राज्य कौन से हैं ये बताइए। तो ये है पश्चिम बंगाल और गुजरात। सही जवाब ऑप्शन ए। और भारत लेख नामक पर्वत, महाभारत लेख नामक पर्वत कहाँ पर स्थित है? महाभारत लेख नामक एक पर्वत है जो कि कहाँ पर स्थित है? तो फ्रेंड्स ये मिलेगा आपको नेपाल में, यानी कि विकल्प बी करेक्ट है। और आर एल सिंह ने भारत के प्रादेशिक विभाजन के आधार तत्व के रूप में लिया है। आर एल सिंह ने भारत के प्रादेशिक विभाजन के आधार तत्व के रूप में लिया है क्या? तो भूगर्भिक संरचना, भौतिक आकृति और अवस्थित तीनों को लिया है, यानी कि उत्तर बनेगा ऑप्शन डी। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अब जो प्रश्न होंगे वो इकोनॉमिक्स से होंगे, तो इकोनॉमिक के जो प्रश्न हैं इसके भी आंसर को हम लोग फटाफट चेक कर लेते हैं। अब इसके बाद पॉलिटी का, मतलब इकोनॉमिक पूरा हो जाएगा, फिर हम पॉलिटी को देखेंगे। तो इसमें प्रश्न है कि शिशु मृत्यु दर है, शिशु मृत्यु दर है तो क्या है ये, ये बताना है आपको। इसका उत्तर है ऑप्शन ए, उस विशेष वर्ष पैदा हुए एक हज़ार जीवित बच्चों के अनुपात के रूप में एक वर्ष की आय में पहले मरने वाले बच्चों की संख्या, ये होती है शिशु मृत्यु दर। देश की कुल आय को उसकी जनसंख्या से विभाजित करने पर प्राप्त आय को क्या कहा जाता है? तो यही होती है प्रति व्यक्ति आय। ऑप्शन सी करेक्ट है। फिर आपका अगला क्वेश्चन है, मतलब ई थ्री, यहाँ पर प्रश्नों को ऐसे लिखा गया है। यूएनडीपी द्वारा प्रकाशित मानव विकास रिपोर्ट में देशों की तुलना किस आधार पर की गई है? तो दोस्तों प्रति व्यक्ति आय, स्वास्थ्य की स्थिति और लोगों का शिक्षा का स्तर, यानी कि इसका उत्तर है ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन था, वर्तमान और भावी पीढ़ियों के लिए प्राकृतिक संसाधनों को बनाए रखकर आर्थिक विकास क्या कहलाता है? तो दोस्तों इसी को कहते हैं सतत विकास, यानी कि ऑप्शन सस्टेनेबल डेवलपमेंट। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। आपका अगला क्वेश्चन ये पूछा गया था, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि छः से दस आयु वर्ग के कुल बच्चों में से स्कूल जाने वाले बच्चों के अनुपात प्रतिशत को क्या कहा जाता है? इसको कहते हैं शुद्ध उपस्थित अनुपात, यानी कि विकल्प बी करेक्ट है। निम्नलिखित में कौन सी गतिविधि प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित नहीं है? तो दोस्तों ये है ऑप्शन डी, उपयुक्त में से एक से अधिक। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में निम्नलिखित में से किस जिले में ग्रामीण साक्षरता दर सर्वाधिक है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है ऑप्शन ए, रोहतास और औरंगाबाद। ठीक है, रोहतास और औरंगाबाद, ये इसका सही आंसर है।
निम्नलिखित में कौन सा असंगठित क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है? तो नहीं पर ध्यान दीजिएगा हर बार आप लोग। और इसका आंसर है विद्यालय में पढ़ाती एक अध्यापिका, ऑप्शन ए करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, ऋण की शर्तों में संपार्श्विक यानी कि कोलेटरल सहित शामिल है, कौन सा शामिल है? तो ब्याज दर, पुनर्भुगतान का तरीका, दस्तावेजीकरण की आवश्यकता, यानी कि उत्तर बनेगा ऑप्शन डी। फिर है कि सरकार द्वारा निर्धारित व्यापार बाधाओं या प्रतिबंधों को हटाना क्या कहलाता है? तो दोस्तों भूमंडलीकरण, निजीकरण, विनिवेश सब गलत हैं, यानी कि उपयुक्त में से कोई नहीं, ये इसका आंसर बनेगा उपयुक्त में से कोई नहीं। फिर आपका अगला क्वेश्चन ये पूछा गया था कि निवारण पाने के उपभोक्ता अधिकार के अंतर्गत आता है, तो अनुचित व्यापार कार्यप्रणाली के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, तो यहाँ पर जो उत्तर बनेगा वो ऑप्शन डी बनेगा। कौन सा कथन C O P R A COPRA के बारे में सत्य है? तो यह उपभोक्ता संरक्षण नियम उन्नीस सौ छियासी के अधिनियमन को संदर्भित करता है, यानी कि विकल्प ए करेक्ट है इसका। गरीबी कम करने के लिए बिहार सरकार द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी योजना शुरू की गई है? उत्तर है ऑप्शन बी जीविका योजना। इसके बाद है आपका अगला क्वेश्चन, प्रश्न ये पूछा गया था कि किसी देश में खाद्य सुरक्षा तभी सुनिश्चित होती है जब, तो यहाँ पर जो आंसर बनेगा वो ऑप्शन डी बनेगा, सभी विकल्प यहाँ पर करेक्ट हैं। इसके बाद अंत्योदय अन्न योजना जुड़ी हुई है किससे? सार्वजनिक वितरण प्रणाली से, पीडीएस से, यानी कि विकल्प बी करेक्ट है। अल्प रोजगार का अर्थ क्या होता है? तो ये होता है जब लोग अपनी क्षमता से कम रोज काम कर रहे हों, इसको अल्प रोजगार कहते हैं। मतलब काम ज़्यादा कर पा रहे हैं लेकिन वो कर नहीं सकते हैं, तो इसी को कहते हैं अल्प रोजगार की स्थिति। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा देश में रोजगार स्तर पर पंचवार्षिक सर्वेक्षण कराता है? तो ये है राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन, यानी कि N S S O, नासो, ऑप्शन ए करेक्ट है इसका। सकल घरेलू उत्पाद में क्षेत्रों के योगदान का उच्चतम से निम्नतम तक का सही क्रम चुनिए। इसका उत्तर बनेगा ऑप्शन ए तृतीय क्षेत्र, निर्माण क्षेत्र और कृषि क्षेत्र। ठीक है, इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन ये था कि वैश्वीकरण की प्रक्रिया को सुगम बनाया गया है किसके द्वारा? व्यापार और निवेश नीतियों के उदारीकरण ने, यानी कि विकल्प ए करेक्ट है। बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा भूमि, भवन आदि जैसी संपत्ति खरीदने के लिए खर्च किया जाने वाला धन क्या कहलाता है? तो फ्रेंड्स इसी को कहते हैं विदेशी निवेश। ठीक है, एक परिसंपत्ति जिसे उधारकर्ता ऋणदाता की पुनर्भुगतान गारंटी के रूप में उपयोग करता है उसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसका आंसर बताइए, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि समपार्श्विक कोलेटरल। ठीक है, इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है और ये प्रश्न ये पूछा गया था कि वस्तु विनिमय प्रणाली के बारे में कौन सा सत्य नहीं है?
वस्तु विनिमय प्रणाली, ठीक है, कौन सा सत्य नहीं है? तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन ए, विनिमय के माध्यम के रूप में धन की उपलब्धता, क्योंकि यहाँ पर वस्तु विनिमय हो रहा है, ठीक है। ऋण के औपचारिक स्रोतों के कामकाज की निगरानी डैश द्वारा की जाती है। इसका आंसर है भारतीय reserve bank RBI, option C. Bharat की विकास दर के, बिहार की विकास दर के बारे में कौन सा कथन गलत है? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी, यानी कि उपयुक्त में से एक से अधिक जो है वो गलत दिए गए हैं, इसका यही आंसर बनेगा। इसके बाद विकल्प आपका आ गया क्वेश्चन नंबर 25, डैश का अर्थ है किसी खाद्य पदार्थ में कोई अन्य पदार्थ मिलाकर उसकी गुणवत्ता कम करना, तो मतलब होता है मिलावट, ठीक है, ये तो आसान है। जीवन और संपत्ति के लिए खतरनाक वस्तुओं और सेवाओं का विपणन डैश के अंतर्गत आता है, तो ये होगा संरक्षित होने का अधिकार, ऑप्शन ए करेक्ट है। फिर अगला क्वेश्चन है कि मुद्रा के आधुनिक रूप की कौन सी महत्वपूर्ण विशेषता है? मुद्रा के आधुनिक रूप की कौन सी महत्वपूर्ण विशेषता है, ये बताना है आपको। तो ये देश की सरकार द्वारा अधिकृत है, सबसे बड़ी विशेषता यही है, विकल्प ए करेक्ट है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन ये पूछा गया था कि मानव विकास रिपोर्ट 2023 के अनुसार निम्नलिखित में कौन सा देश एचडीआई में भारत से ऊपर है? तो भारत से ऊपर बांग्लादेश को बताया गया। कौन सा एक नवीकरणीय संसाधन है? ठीक है, तो 28 का जो आंसर है सी ही है, जी जी हाँ। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 29 है कि कौन सा एक नवीकरणीय संसाधन है, ठीक है, रिन्यूएबल सोर्स कौन सा होगा? भूजल, प्राकृतिक गैस, पेट्रोलियम। तो यहाँ पर नवीकरणीय कौन सा है बताइए? तो ये भूजल, ये नवीकरणीय होता है क्योंकि जल चक्रण के बारे में आप जानते ही हैं। इसके बाद आर्थिक गतिविधियों को किसके आधार पर सार्वजनिक और निजी क्षेत्र में वर्गीकृत किया जाता है? ठीक है, तो इसका ऑप्शन बनेगा ऑप्शन बी, तो परिसंपत्तियों का स्वामित्व और सेवाओं की डिलीवरी, ठीक है, विकल्प बी इसका करेक्ट है। फिर आपका अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न ये पूछा था आप कि बिहार के किस जिले की जनसंख्या 2001 से 2011 की 10 की वृद्धि दर 25% से अधिक है? तो इसका आंसर है दरभंगा, सिवान और नवादा में से कोई नहीं, सब गलत है। इसका मतलब उत्तर ई बनेगा इसका। कौन सा नदी पशुपालन कार्यक्रम का उद्देश्य नहीं है? कौन सा नदी पशुपालन कार्यक्रम का उद्देश्य नहीं है? तो दोस्तों इसका आंसर है नदियों से मछली ब्रूडर का संग्रह और संग्रह एक एकीकृत ब्रूडर का कृत्रिम प्रजनन, मछली के बच्चों को चिन्हित नदियों में और चिन्हित नदियों में, तो यहाँ पर जो उत्तर बनेगा ऑप्शन डी बनेगा, ठीक है।
इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया था उसको देख लेते हैं। प्रश्न है कि अस्थिरता और पूंजी खोने के जोखिम के दृष्टिकोण से लिक्विड फंड निवेशकों के लिए एक सुरक्षित विकल्प है। लिक्विड फंड के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों ये है लिक्विड फंड मुद्रा बाजार के साधन होते हैं, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट है। किसी विशेष वर्ष के दौरान किसी देश के भीतर उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का मौद्रिक मूल्य क्या कहलाता है? तो ये सकल घरेलू उत्पाद कहलाता है, यानी कि जीडीपी, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। फिर इसका जो अगला क्वेश्चन था वो क्या पूछा गया था कि राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक के बारे में कौन सा कथन सही है, मतलब कौन सा कथन सही है ये पूछ रहे हैं, ये ध्यान दीजिएगा। और इसका आंसर है यह वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक का राष्ट्रीयकृत संस्करण है। नीति आयोग बहुआयामी गरीबी सूचकांक यानी कि एमपीआई के लिए नोडल एजेंसी है और एमपीआई की बेसलाइन रिपोर्ट चौथे राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण पर आधारित है, यानी कि उत्तर बनेगा आपका जो है यहाँ पर क्या बनेगा? जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपका जो आंसर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन डी, उपयुक्त में एक से अधिक। ठीक है, तो पैंतीस का आंसर ऑप्शन डी है। छत्तीसवां देखते हैं, केंद्रीय एवं राज्य भंडारण निगम का के उद्देश्य क्या है? तो भंडारण सुविधाएं प्रदान करना, यानी केवल विकल्प ए यहाँ पर करेक्ट होगा। फिर आपका जो अगला क्वेश्चन पूछा गया था उसको भी देखते हैं। प्रश्न है कि भारत में मुद्रा आपूर्ति के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? मुद्रा आपूर्ति के संबंध में कौन सा कथन सत्य है, ये प्रश्न है। तो यहाँ पर एम वन सबसे अधिक तरल मुद्रा आपूर्ति की माप होती है, यानी कि विकल्प सी करेक्ट है। कौन सी बिहार में जलवायु लचीले कृषि कार्यक्रम की विशेषता है? बिहार में जलवायु लचीले कृषि कार्यक्रम की विशेषता कौन सी है? थर्टी एट का। तो यहाँ पर ए बी सी तीनों ही सही है, यानी कि उत्तर क्या देंगे आप? उत्तर देंगे आप ऑप्शन डी। बिहार स्टार्टअप नीति 2022 का सही उद्देश्य चुनिए। तो दोस्तों यहाँ पर स्टार्टअप को उनकी व्यवहार्यता बढ़ाने के लिए सीड फंडिंग के साथ साथ समान अनुदान तथा समर्थन देना, ये तो करेक्ट ही है। इसके बाद दूसरा था कि विश्वविद्यालयों और स्कूलों में शिक्षण मॉड्यूल शुरू करके शिक्षा के माध्यम से उद्यमिता को, और सी भी सही है, यानी कि उत्तर क्या देंगे आप? ऑप्शन डी को आप उत्तर मानेंगे। और इसके बाद अंतिम प्रश्न ये पूछा गया था कि जिला फोरम में एक महिला सामाजिक कार्यकर्ता शामिल होंगी, किसमें? उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के अनुसार। ठीक है, तो ये कथन यहाँ पर दूसरा है, राज्य आयोग में एक व्यक्ति शामिल होगा जो उच्च न्यायालय का न्यायाधीश है या रहा है, जिला फोरम में चार सदस्य होंगे। तो यहाँ पर जो ऑप्शन मतलब तीसरा वाला विकल्प है केवल यही सही है। ठीक है, तो ऑप्शन इसका बनेगा सी, सी वाला विकल्प यहाँ पर करेक्ट है। तो ये तो हो गए आपके जो प्रश्न है इकोनॉमिक्स है। इसके बाद पॉलिटिकल साइंस है। अब पॉलिटिकल साइंस कुछ देख लेते हैं। पॉलिटिकल साइंस के जो चालीस प्रश्न हैं। भारत के संविधान में निम्नलिखित में किस भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा दिया गया है? तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये, और इसका आंसर बताइए आप लोग फटाफट। जी हाँ दोस्तों, हिंदी, संस्कृत और अंग्रेजी, तो आंसर बनेगा कोई नहीं, यानी कि ऑप्शन ई करेक्ट है।
भारतीय कैबिनेट में पहली महिला कौन थी? भारतीय कैबिनेट में पहली महिला कौन थी? तो ये थी राजकुमारी अमृत कौर, यानी कि विकल्प बी करेक्ट है। स्वतंत्र पार्टी के संस्थापक थे कौन? दोस्तों ये हैं सी राजगोपालाचारी, विकल्प ए सही है। इसके बाद अगला क्वेश्चन ये पूछा गया था कि राष्ट्र निर्माण के आधारभूत दृष्टिकोण में क्या सम्मिलित नहीं है, क्या सम्मिलित नहीं है ये पूछ रहे हैं। तो क्षेत्रीय आकांक्षाओं की राजनीतिक अभिव्यक्ति को राष्ट्र विरोधी मानना ये सम्मिलित नहीं है, तो यहाँ पर सी जो है आपका उत्तर है। संविधान सभा ने संविधान को अंगीकार कब किया था ये बताइए। तो 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, ये सर्वविदित है। कौन संविधान सभा में उपाध्यक्ष थे? संविधान सभा जब बनी थी तो उसमें उपाध्यक्ष कौन थे? दोस्तों ये थे H C Mukherjee, option A correct है, एच सी मुखर्जी। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन ये पूछा गया था कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व लिए गए हैं कहाँ से? तो दोस्तों ये लिए गए हैं आयरलैंड के संविधान से, यानी कि विकल्प बी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है कि किसका संबंध राज्य चुनाव आयोग से है? ठीक है, तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम का जो संबंध है ये है राज्य चुनाव आयोग से, पी एट का जो ऑप्शन ए करेक्ट है। भारत में चुनाव के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा सत्य है? चुनाव के संबंध में कौन सा सत्य है? तो ये देखो, सार्वभौम वयस्क मताधिकार, बहुदलीय व्यवस्था, स्वतंत्र निर्वाचन आयोग, यानी कि उत्तर बनेगा ऑप्शन डी। क्या बनेगा आपका उत्तर? ऑप्शन डी बनेगा। इसके बाद है कि असत्य कथन की पहचान कीजिए। तो लोकसभा का प्रथम आम चुनाव वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में आयोजित हुआ था, ये तो आप जानते ही हैं। स्वतंत्रता के बाद से ही भारत में चुनाव के लिए एक निर्वाचन क्षेत्र के सभी प्रत्याशियों के नाम वाले मतपत्रों का उपयोग हो रहा है, करेक्ट है। उन्नीस सौ नब्बे के दशक के अंत में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों के द्वारा मतपत्रों से मतदान की व्यवस्था, तो ये सही है, यानी कि यहाँ पर जो आपका उत्तर बनेगा वो क्या बनेगा बताइए। जी हाँ दोस्तों, क्या है कि असत्य कथन, तो असत्य कोई नहीं है, यानी कि उपयुक्त में से कोई नहीं, ये आपका उत्तर बनेगा। किसका संबंध परमादेश से है? परमादेश से है तो न्यायालय यह देखता है कि कोई पदाधिकारी अपना विधिक कर्तव्य पूरा नहीं कर रहा है और किसी व्यक्ति के अधिकार का अतिक्रमण कर रहा है, इसी को कहते हैं परमादेश। तो विकल्प ए यहाँ पर आपका सही है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन ये पूछा गया था कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ चौबीस एक, तीन सौ चौबीस एक किससे संबंधित है? तो दोस्तों निर्वाचन आयोग से, यानी कि विकल्प बी करेक्ट है। संघ सूची के विषय में कौन सा कथन असत्य है? तो दोस्तों यहाँ पर संघ सूची में प्रतिरक्षा, विदेशी मामले, बैंकिंग जैसे राष्ट्रीय महत्व के विषय हैं। पूरे देश के लिए इन मामलों में एक तरह की नीतियों की आवश्यकता है, इसी कारण इन विषयों को संघ सूची में रख डाला गया है। संघ सूची में वर्णित विषयों के बारे में कानून बनाने का अधिकार केवल केंद्र सरकार को है। तो यहाँ पर जो सभी विकल्प हैं अगर देखा जाए तो इनमें से कोई भी गलत नहीं है, यानी कि उत्तर क्या बनेगा आपका? उत्तर बनेगा इसका ई। अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य में भारत की पहली गैर कांग्रेसी राज्य सरकार चुनी गई थी?
तो किस राज्य ने भारत में पहली गैर कांग्रेसी राज्य सरकार को चुना था? तो फ्रेंड्स ये था केरल, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट है। ठीक है, इसके बाद आ जाइए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे, आधारभूत संरचना सिद्धांत के विषय में कौन सा कथन सत्य है? तो दोस्तों यहाँ पर जो विकल्प डी ये करेक्ट है। कौन सा कथन सत्य है? तो यह एक भारतीय न्यायिक सिद्धांत है। यह सिद्धांत केशवानंद भारती केस में भारत के सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय पर आधारित है और यह सिद्धांत केवल संवैधानिक संसाधनों पर लागू होती है, यानी कि यहाँ पर उपयुक्त में से एक से अधिक सही है। भारत के नियोजित विकास मॉडल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा गलत कथन को पहचानिए। जो कथन है गलत उसको पहचानना है आपको। तो यह मॉडल विकास के यूएसएसआर मॉडल पर प्रेरित था। प्रथम पंचवर्षीय योजना के प्रारूप दस्तावेज को, ये भी सही है। पीसी महालनोबिस प्रथम पंचवर्षीय योजना के वास्तुकार थे, ये गलत है, यानी कि विकल्प सी यहाँ पर गलत है। ठीक है, तो यही हमारा उत्तर भी बन जाएगा क्योंकि गलत कथन को हमें पहचानना था। तो सिक्सटीन का आंसर ऑप्शन सी है। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है पी सिक्स, इसका ऑप्शन सी करेक्ट है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या है इसको भी चेक कर लेते हैं। प्रश्न है कि संविधान के अनुसार संघीय विधायी निकाय को क्या कहा जाता है? संघीय विधायी निकाय को क्या कहा जाता है बताइए। तो ये संसद कही जाती है, यानी कि विकल्प सी सही है। संसद के अंतर्गत कौन आता है? तो यहाँ पर राष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा तीनों आते हैं, उत्तर बनेगा डी। उन्नीस सौ नब्बे के पश्चात भारतीय राजनीति युग के विषय में कौन सा कथन सही है? तो इसका आंसर बनेगा, ये तीनों ही कथन यहाँ पर शामिल हो रहे हैं, तो उत्तर बनेगा ऑप्शन डी। इसके बाद फिर अगला क्वेश्चन ये पूछा गया था कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार अन्य पिछड़े वर्ग के कल्याण को बढ़ावा देना सरकार के लिए अनिवार्य है? तो ये है अनुच्छेद तीन सौ चालीस। ठीक है, कौन भारतीय संविधान के संशोधन में सम्मिलित होता है? भारतीय संविधान के संशोधन में कौन सम्मिलित होता है? तो यहाँ पर जो आपका उत्तर बनेगा वो क्या बनेगा बताइए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बनेगा आपका आंसर डी, राष्ट्रपति, संसद और न्यायपालिका। ठीक है, क्या एक ही व्यक्ति को एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है? तो दोस्तों इसका जवाब है बिल्कुल हाँ। फिर आपका अगला ये क्वेश्चन था, समवर्ती सूची का उल्लेख है किसमें? तो दोस्तों ये सातवीं सातवीं अनुसूची में मिलती है समवर्ती सूची। सार्वभौम मताधिकार का अर्थ यह है कि मत देने का अधिकार नियंत्रित नहीं होता है। ठीक है, तो जात या लिंग, आस्था, संपत्ति, यानी कि उत्तर बनेगा ऑप्शन डी। फिर अगला क्वेश्चन है कि किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? तो दोस्तों यहाँ पर बनेगा मुख्य न्यायाधीश, न्यायाधीश, निर्वाचन आयोग, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट है।
और इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो क्या है, छब्बीसवां क्वेश्चन, इसको भी देख लीजिए। प्रश्न पूछा गया था कि अनुच्छेद 280 संबंधित है किससे? तो दोस्तों ये वित्त आयोग से संबंधित है, विकल्प सी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है कि मौलिक कर्तव्यों को किस समिति की सिफारिश पर संविधान में जोड़ा गया? पी ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन ए स्वर्ण सिंह समिति पर, स्वर्ण सिंह समिति, यही इसका उत्तर है। किस देश में फर्स्ट पास्ट द पोस्ट प्रणाली है? फर्स्ट पास्ट द पोस्ट प्रणाली किस कहाँ पर है? तो दोस्तों ये कनाडा में है, यानी कि विकल्प ए करेक्ट है आपका। फिर आपका जो अगला क्वेश्चन है यानी कि उनतीसवां क्वेश्चन, वो क्या है कि ताड़ी विरोधी आंदोलन की शुरुआत किस राज्य में हुई? ताड़ी विरोधी आंदोलन की शुरुआत किस राज्य में हुई थी? तो दोस्तों ये आंध्र प्रदेश में हुई थी, यानी कि विकल्प ए सही है। ऐसे विधेयक जिनमें स्पष्ट रूप से करारोपण या करों की समाप्ति से संबंधित प्रावधान होते हैं, उन्हें किस श्रेणी में रखा जाता है? तो उन्हें रखा जाता है धन विधेयक में। ऑप्शन ए यहाँ पर सही है। किसका लोकतंत्र के विचार में विश्वास नहीं है? तो इसका जवाब है कट्टरपंथियों का, यानी कि विकल्प बी करेक्ट है। इसके बाद आ जाइए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे। बत्तीसवां क्वेश्चन है कि लोकतंत्र के अंतर्विरोधों को इंगित करने के लिए किसने द एप्पल कार्ट नामक नाटक लिखा था? तो ये नाटक लिखा गया था जॉर्ज बर्नार्ड शॉ के द्वारा, विकल्प बी सही है। द बर्डन ऑफ डेमोक्रेसी नामक पुस्तक किसने लिखी थी? दोस्तों ये किताब लिखी थी भानु मेहता ने, प्रताप भानु मेहता, विकल्प बी करेक्ट है। इसके बाद अगला क्वेश्चन था चौंतीसवां, और चौंतीसवां क्वेश्चन कौन सा था ये भी देख लेते हैं। तो ये है आपका चौंतीसवां क्वेश्चन, सॉरी थोड़ा सा ऊपर नीचे हो रहा है। भारत के संविधान को किसने बनाया? भारत के संविधान को किसने बनाया था? तो संविधान सभा ने बनाया था, ठीक है। इसके बाद आ जाइए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पे, और पैंतीसवां क्वेश्चन ये पूछा गया था कि किस देश ने एकदम आरंभ से ही अपनी लोकतांत्रिक व्यवस्था में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार लागू किया था? ठीक है, तो इसका आंसर है भारत, ऑप्शन सी करेक्ट है। किस देश में एक बहुमतवादी लोकतांत्रिक राज्य व्यवस्था का होना माना जाता है? तो इसका भी उत्तर है श्रीलंका, यानी कि पहला विकल्प सही है। कौन सा भारत में सरकार का सबसे निचला स्तर है? भारत में सरकार का सबसे निचला स्तर है यहाँ पर पंचायत। और इसके बाद थर्टी एट, थर्टी नाइन और फोर्टी, बस तीन प्रश्न और बचे हुए हैं, तो इनको भी देख लेते हैं। एक लोकतांत्रिक राज्य व्यवस्था में सत्ता संघर्ष का सबसे सुंदर प्रकार निम्नलिखित में से कौन सा है? लोकतांत्रिक राज्य व्यवस्था में सत्ता संघर्ष का सबसे सुंदर प्रकार कौन सा है? तो दोस्तों ये है चुनाव, यानी कि ऑप्शन ए। और भारत में लोकतंत्र को गहरा करने का श्रेय दिया जाता है किसको? तो जवाहरलाल नेहरू को, ऑप्शन ए करेक्ट है। और ये देखिए अंतिम प्रश्न होगा कि किस सिद्धांतकार ने लोकतंत्र शब्द को बहुतंत्र शब्द से स्थानापन्न करना चाहा? तो दोस्तों ये करना चाहता रॉबर्ट डहल ने। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो पहला पार्ट है जिसमें मैंने आपको बताया था कि उसमें मैंने आपको भाषा के सभी आंसर जो कि क्वालिफाइंग वाले होते हैं, इसके बाद जो आपका स्टडी जी के था, यानी कि जनरल स्टडीज़ के जो प्रश्न थे चालीस प्रश्न, तो भाषा के तीस प्रश्न, जनरल स्टडीज़ के चालीस प्रश्न और हिस्ट्री के कुल जो चालीस प्रश्न थे, ये मैंने पार्ट वन में डिस्कस किए हुए हैं। पार्ट वन में लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे रहा हूँ, तो जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं, देख सकते हैं। और हाँ फ्रेंड्स, आपके समर्थन की मुझे बहुत ही ज़रूरत है। प्लीज़ आप इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसे एक बार कहीं पर भी, जहाँ पर भी आपको अच्छा लगे, WhatsApp status, Telegram group, Facebook, जहाँ पर भी आपको उचित लगे, इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि मुझे आपके समर्थन और आपकी बहुत ही आवश्यकता है। प्लीज़ इसे शेयर कर दीजिएगा, एक लाइक तो ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you so much, please do like and share.